तो नमस्ते भारत आज हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज हमें एक ऐसे व्यक्तित्व का असिरवाद मिलने वाला है जो ना केवल राष्टिय बलकि अंतराष्टिय संत के तुल्य है मुरार जी बापू को हम सभी जानते हैं परम आदर्निय परम स्रद्धे मुरार जी बापू से मिलना किसी आस्चर्य यह कह सकते हैं वर्दान से कम नहीं है तो आज हमारे इन कस्टों का जो अभी तक हमने इन रास्तों में गुजारा है यह तकलीफों को सहा है उसका हम कह सकते ह एक सकारात्मा प्रतिफुल हमें मिलने वाला है और एक प्रमुक व्यक्तित्व का हमें आशिरवाद मिलने वाला है प्रमुक शंत भारत के और ओजश्वी वक्ता प्रमसरद्य मौरार जी बापु से हम आशिरवाद लेने वाले हैं तो चलिए चलते हैं हमारे साथ साथ आप भी मौरार जी बापु का अश्रवाद लीजे और प्रभू श्री राम चंदर जी और हनुमान जी का नाम लेकर हमारी यात्रा के लिए अश्रवाद प्राप्त करते हैं इस प्रकार के ओजस्वी विक्तित्त से मिलकर सरीर में एक अलगी प्रकार के उर्जा का संचार होता है और वही सक्ति देता है हमें आगे के कश्टों को सहने के लिए झाल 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 झाल